प्यारे साथियों, मैं डॉक्टर Shiva अग्रवाल अम्बाला छावनी हरियाणा से आप सभी को नमन करती हूँ। शिक्षा के क्षेत्र में कक्षाएँ पहले भी होती थी, बोर्ड्स, ब्लैक बोर्ड्स क्लासेस में होते थे, आज भी हैं, पर आज हम स्मार्ट क्लासेस, स्मार्ट बोर्ड्स की बात करते हैं ताकि शिक्षा को हम बेहतर ढंग से बच्चों को दे सकें, हमारे शिक्षण को हम प्रभावी बना सकें।
जब हम स्मार्ट वर्क की बात करते हैं तो किसी भी काम को करने के लिए चार बातें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। अगर हमें काम को करने में खुशी मिलती है तो ही हम उस काम को करते हैं, या फिर अगर वो काम करने की हमें ज़रूरत महसूस होती है तो हम उस काम को करते हैं, या फिर किसी काम को करने में हमारी इच्छा शक्ति इतनी दृढ़ होती है कि हम बिना किसी बात की परवाह किए काम को बहुत अच्छे से करते हैं। फोर्थ एंड लास्ट कि कोई उस काम को करने के लिए कोई ठोस रीज़न हमारे पास होता है जो रीज़न हमें मोटिवेट करता है कि हम उस काम को करें। Smart Teaching में दो वर्ड्स आते हैं, तो उसमें से सबसे पहले मैं आपको स्मार्ट वर्ड के बारे में बताना चाहूँगी। यहाँ मैंने स्मार्ट वर्ड को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, सम प्लस art. सम से मेरा मतलब है सत्यम शिवम सुंदरम का सार, और art से अभिप्राय है कि कलात्मक एवं सृजनात्मक गतिविधियाँ, यानी सत्यम शिवम सुंदरम के सार को कला के विविध रूपों के माध्यम से यदि शिक्षण में शामिल कर लिया जाए तो शिक्षण स्मार्ट शिक्षण बन जाएगा। मेरा ये मानना है कि हमारी पूर्ण शिक्षा सत्यम शिवम सुंदरम के सार पर आधारित है। अगर इन तीनों शब्दों का अलग-अलग अर्थ देखा जाए तो सत्यम से अभिप्राय है कि विषय संबंधित ज्ञान को सत्य से जोड़ना, जो कला के माध्यम से संभव है। शिवम का अर्थ है छात्रों को एक ऐसा वातावरण प्रदान करना जो उनके लिए कल्याणकारी हो, जिसमें वे शिक्षा ग्रहण करने में अपने आप को बहुत कंफर्टेबल महसूस करें। सुंदरम से अभिप्राय है कि छात्रों में जो भी विषय वे पढ़ें उनके प्रति उन्हें रुचि हो, उत्सुकता उत्पन्न हो उनके मन में, और उन्हें आनंद और सौंदर्य की अनुभूति भी हो। श्री रविंद्रनाथ जी के ये शब्द मुझे बहुत ही प्रेरित करते हैं कि कला एक भाषा है जिसके द्वारा बच्चों को बड़े से बड़ा पाठ पढ़ाया जा सकता है। विषयों से अगर ज्ञान की प्राप्ति होती है तो कला से ज्ञान की अनुभूति होती है। यहाँ आप विभिन्न विषयों से संबंधित कुछ चित्र भाषा के रूप में कलात्मक एवं सृजनात्मक गतिविधियों के चित्र देख पा रहे हैं। तो मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि जब हम इन गतिविधियों के माध्यम से बच्चों को विषय संबंधित ज्ञान देते हैं तो उससे जो उनके कंसेप्ट्स हैं वो और ज़्यादा क्लियर होते हैं, उन्हें पढ़ने में और ज़्यादा मज़ा आता है, अच्छा लगता है और जो वो सीखते हैं वो लाइफ लॉन्ग उन्हें याद रहता है। बजाय के रटने के बजाय सिर्फ थियोटिकल अगर हम विषयों का ज्ञान देते हैं तो वो एक लिमिटेड टाइम तक उन्हें याद रहता है और कई बार भूल भी जाते हैं, कई बार वो बर्डन फील करते हैं। तो जब हम इन एक्टिविटीज़ को यूज़ करते हैं, वो किसी भी फॉर्म में हो सकती हैं। दीज़ आर ओनली एग्जाम्पल्स जो मैं आपके सामने यहाँ पर रख रही हूँ। चाहे आप कोई गेम के गेम का फॉर्म यूज़ करें, चाहे आपके आसपास के सराउंडिंग में जो चीज़ें आपको मिलती हैं, जो जिन्हें आप अपने सब्जेक्ट से रिलेट कर सकते हैं, अगर पैरेलल परपेंडिकुलर लाइंस आपको सिखानी है तो आपके आसपास जो चीज़ें आप देखते हैं स्कूल्स में अवेलेबल है, आप उनके माध्यम से बच्चों को बता सकते हैं। तो बच्चे रिलेट करते हैं, जो चीज़ें देखते हैं उनसे अपने पढ़ाई को जोड़ते हैं तो और ज़्यादा क्लियरिटी आती है, चाहे इंग्लिश का सब्जेक्ट है या सोशल साइंस, एसएसटी इसमें या हिंदी है, आप मॉडल्स का यूज़ करें, आप पीपीटीज़ के थ्रू पढ़ाएं या आप पिक्चर्स यूज़ करें। जिन जगहों पर हम नहीं जा सकते और अप्रोच में नहीं है तो हम अपने अकॉर्डिंग, अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग वो चीज़ें यूज़ करें जो बच्चों को पढ़ाई में उनको इंटरेस्ट डेवलप करे, उनको सब्जेक्ट की कंसेप्ट्स की क्लियरिटी बहुत और ज़्यादा हो, तो उसके लिए हम इनका यूज़ करते हैं। आइए इसे क्लिपिंग से और ज़्यादा समझते हैं।
Art matters because art reaches a part of our brain that science leaves unmoved. Art has the power to alter perspectives in ways that mere facts can't. For example, if I tell you that 71% of Earth's surface is covered with water, but only 3% is fresh water and less than 1% is available for drinking water. We all know that, right? It's a very important and well-known fact. But for most people, just hearing those numbers doesn't have much impact. As a teacher, I might try to explain the point with a pie chart like this that shows all the water on Earth as 97% salt water, 2% of fresh water tied up in glacier and ice caps, and less than 1% available for drinking water.
जब हम शिक्षा के लक्ष्य की बात करते हैं तो कलात्मक और एवं सृजनात्मक गतिविधियाँ उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, क्योंकि जो शिक्षा का लक्ष्य ही बालक का सर्वांगीण विकास है और चाहे बालक का शारीरिक विकास है, मानसिक विकास है या बौद्धिक या व्यक्तित्व या आध्यात्मिक विकास, हर विकास में कलात्मक एवं सृजनात्मक गतिविधियाँ अपना एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। अब अगर हम ये बात करें कि क्या ये गतिविधियाँ केवल हॉबी क्लासेस तक ही सीमित हैं, जी नहीं, इनका विषयों में, सभी विषयों में बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है ये।
विषयों से संबंधित ज्ञान की अनुभूति और ज़्यादा गहरी होती है जब हम छात्रों को विषयों में कला के माध्यम से जो भी कंसेप्ट्स हैं उनको क्लियर करते हैं। विषयों से संबंधित ज्ञान को जब बच्चा जीवन से जोड़ता है, उससे उसे समझता है तो उसे समझकर जब आत्मसात करता है तो वो उसमें उसे ज्ञान के प्रति और ज़्यादा उसकी रुचि बढ़ती है, उसकी दूरदर्शिता बढ़ती है, सोचने की शक्ति बढ़ती है और वो चीज़ों को और ज़्यादा बेहतर ढंग से देख पाता है, समझ पाता है। ये तभी संभव है जब हम अपने सभी विषयों में जो हम पढ़ाते हैं स्कूल में, विद्यालय में, चाहे वो प्राइमरी क्लास है या हायर क्लासेस हैं, सेकेंडरी क्लासेस हैं, सभी क्लासेस में हर स्तर के विद्यार्थियों के लिए ये गतिविधियाँ बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती हैं। बच्चे कला के प्रति इतने अधिक आकर्षित क्यों होते हैं? क्योंकि कला उनकी कल्पनाओं से जुड़ी है। उनकी कल्पना को जो वो सोचते हैं, महसूस करते हैं, उन्हें अभिव्यक्ति देती है और उन्हें खुशी महसूस होती है। बच्चों के लिए कला और कलात्मक गतिविधियों का ज्ञान क्यों ज़रूरी है? कला के माध्यम से शिक्षा देना क्यों ज़रूरी है? ताकि बच्चे ज्ञान के प्रति एकाग्र हों, उनमें ज्ञान लेने के लिए आकर्षण पैदा हो, जो उन्हें और ज़्यादा सृजनशील बना सके। और क्योंकि ज्ञान का जो मतलब ही है, वो ही दुनिया से जुड़ना है। कला पाठ्यक्रम से संबंधित सभी विषय वस्तुओं को रुचिकर बनाने, विषयों के प्रस्तुतिकरण को प्रभावित करने और ज्ञान के स्पष्टीकरण का प्रमुख स्रोत है। मेरा ये मानना है कि स्मार्ट शिक्षण एक सेवा कार्य है, जिसमें निस्वार्थ भाव से विद्यार्थी के भावी जीवन की पौध आनंदमयी वातावरण में, ज्ञान के प्रकाश में, कर्मठता की मिट्टी में, कला के कलश में सृजनात्मकता से पल्लवित होकर एक शिक्षक के द्वारा तैयार की जाती है। जिस रूप में विद्यार्थी ज्ञान ग्रहण करते हैं, उसी रूप व आकार में वे मस्तिष्क व व्यक्तित्व से ढल जाते हैं। अगर हम हमारे बच्चों को सिर्फ थियोरेटिकल नॉलेज देते हैं, अगर हम उन्हें विषयों को पढ़ाते समय एक्टिविटीज़ का उपयोग नहीं करते, तो वे अपनी सोच, एक लिमिटेड सोच, उनका दायरा जो होता है सोचने का, वो एक लिमिटेड रह जाता है। और अगर हम उन्हें कल्पना की दुनिया में ले जाते हैं, उन्हें उनकी थिंकिंग, सोचने की शक्ति, उनकी अवलोकन शक्ति, उन सभी शक्तियों को, उन सभी स्किल्स को जागृत करते हैं कला के माध्यम से, तो वे और ज़्यादा सुंदर निखार अपने भीतर ला पाते हैं।
हमने लेक्चर मेथड के बारे में पढ़ा है, डिस्कशन मेथड, डेमोन्स्ट्रेशन मेथड, तो मैं यहाँ पर स्मार्ट मेथड की बात कर रही हूँ, यानी हम कलात्मक गतिविधियों के द्वारा, art एक्टिविटीज़ के द्वारा जब हम बच्चों को विषयों से संबंधित ज्ञान को देते हैं, इसी विषय में हम बात कर रहे हैं। एक शिक्षक जब शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में कलात्मक एवं सृजनात्मक गतिविधियों का प्रयोग करता है तो वह सिर्फ किताबों से ही नहीं बल्कि दिल से भी पढ़ाता है, क्योंकि अगर ज्ञान का संबंध हमारे मस्तिष्क से है तो कला का संबंध हमारे हृदय से है। मस्तिष्क एवं हृदय के संगम से ही ज्ञान की सच्ची और गहरी अनुभूति होती है। पाब्लो पिकासो, जो एक स्पेनिश कलाकार हैं, उनके ये शब्द मेरे दिल को छू लेते हैं कि हर बच्चे में एक कलाकार है। समस्या यह है कि हम बड़े होने के बाद एक कलाकार कैसे बने रहें। आज के बच्चे कल का भविष्य हैं, चाहे वे किसी भी प्रोफेशन में जाएं, कला का कोई ना कोई रूप उनके कौशल स्तर को ज़रूर प्रभावित करता है, क्योंकि संसार की हर वस्तु में कला की छाप है। हर निर्माण कार्य में कला की आवश्यकता महसूस होती है। तो विद्यार्थी निर्माण जो एक शिक्षक के हाथों में है, क्योंकि शिक्षक को एक नेशन बिल्डर कहा जाता है, तो वहाँ कला की अनिवार्यता कितनी ज़्यादा महसूस होती होगी, आज इस बात पर विचार करना बहुत ज़रूरी है। आज स्मार्ट शिक्षक व स्मार्ट शिक्षण की आवश्यकता है। विद्यार्थी जीवन में हम शिक्षा प्राप्ति के लिए परिश्रम पर बल देते हैं और आनंद हमें परिश्रम करने के लिए निरंतर शक्ति प्रदान करता है और ये आनंद हमें कला से मिलता है, क्योंकि कला का मूल भाव ही सुख, मस्ती, प्रसन्नता, सुंदरता प्रदान करना है। क्या ये संभव नहीं है कि जब क्लास में एक टीचर पढ़ाकर हटता है और उसके बाद उसके चेहरे पर, शिक्षक के चेहरे पर, छात्रों के चेहरों पर खुशी हो, प्रसन्नता हो, उन्हें पढ़कर अच्छा लगे। आज छात्र शिक्षक संबंधों में प्रेम और आदर भाव को विकसित करना बहुत ज़रूरी हो गया है। इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि आ, आज ये बहुत कॉमन हो गया है कि जो बच्चे हैं वो अपने teachers का मजाक उड़ाते हैं, उनके लिए बहुत सारे अपशब्द भी बोल देते हैं जिससे जो उनको मैटर नहीं करता। और इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि बच्चे मस्ती चाहते हैं जो उन्हें पढ़ने में आज नहीं मिल पा रही। उन्हें इन्फॉर्मेशन मिलती है, नॉलेज मिलती है, पर हैप्पीनेस मिसिंग है। वो खुशी ढूंढते हैं और वो जब उन्हें खुशी नहीं मिलती तो वो अलग-अलग चीज़ों में उस खुशी को ढूंढना शुरू करते हैं। रंग रूप की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, अदर थिंग्स की तरफ अट्रैक्ट होते हैं जो उस एज के बच्चों के लिए ठीक नहीं है। इसीलिए art एक्टिविटीज़ किसी भी फॉर्म में करने से करना बहुत ज़रूरी है, teaching में उसे लाना बहुत ज़रूरी है।
अब अगर हम ये कहें कि क्या बच्चों के सिर्फ बस्ते ही भारी हैं या फिर उनके मन पर भी बोझ है। आ, मैंने जब इस तरह के आर्टिकल्स पेपर में देखे तो मुझे बहुत दुख हुआ और शायद यही एक वजह है बहुत बड़ी जो मैं आज इस वीडियो के माध्यम से अपने विचार आपके सामने रख रही हूँ। क्या पढ़ने का मतलब ज्ञान को सूचना में के रूप में रट कर मात्र क्या अच्छे अंक लेना है? क्या आ, हम सिर्फ नॉलेज गेन कर लें, हम अच्छा स्कोर कर लें, अच्छी परसेंटेज ले आएँ, क्या यही चीज़ इम्पोर्टेंट है या उनके कंसेप्ट्स को समझना, उन्हें आत्मसात करना और जो हम पढ़ रहे हैं उसे महसूस करना, उसे देखना, उसे समझना, ये बातें भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आज अगर हम Smart Teaching करते हैं, कलात्मक और सृजनात्मक गतिविधियों का प्रयोग अपने विषय वस्तुओं को पढ़ाते हुए करते हैं, तो ये हमारे खुद के व्यक्तित्व को निखारने के लिए, हमारे स्वयं के ज्ञान को और ज़्यादा गहरा करने के लिए, हमारी स्वयं की अवलोकन शक्ति को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हम हमारे बच्चों को तो स्मार्ट बनाएंगे ही, पर पहले हम खुद स्मार्ट बन पाएंगे। तो Smart Teaching अगर करते हैं तो स्मार्ट टीचर बनेंगे। जो हम सोचते हैं हम वही बनते हैं। तो हमें क्या नहीं सोचना और क्या सोचना है, यहाँ मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, तो इस पर हमें ध्यान देना है। शिक्षण में Smart Teaching हमने करनी है, हमें एक्टिविटीज़ को यूज़ करना है। तो हमने अगर पहले नहीं किया तो आ, हम नया करेंगे तो हमें कहीं कुछ अगर दिक्कतें आती भी हैं तो हम उनको जब करते रहेंगे करते रहेंगे तो अपने आप से हमें अभ्यास हो जाएगा। ये नहीं सोचना है कि ये तो मुश्किल है, ये सोचना है कि ये आसान है और ऐसा करना ज़रूरी है। हमें ये नहीं सोचना कि ये तो बेकार की मेहनत है, मतलब ऐसे भी तो पढ़ा ही रहे हैं, ऐसे भी तो हमारा टॉपिक हम क्लियर कर ही देते हैं, बच्चे समझ लेते हैं, तो हमें ज़रूरत नहीं है। ये नहीं सोचना कि हम बेकार की मेहनत करें। जो आप एक बार एफर्ट्स कर लेंगे, आप अपने एक टॉपिक को पढ़ाने के लिए कुछ डिफरेंट एक्टिविटीज़ कोई भी प्रिपेयर कर लेंगे, तो वो आपके हर साल जब भी जो भी बच्चे आएंगे, नए बच्चे आएंगे, आप उनके साथ उसको शेयर करेंगे और हो सकता है कि टाइम टू टाइम उसमें आप और इम्प्रूवमेंट करें या और कुछ ऐड ऑन करें, आप में क्रिएटिविटी खुद से ही आ जाएगी। समय, परिस्थिति व आवश्यकता अनुसार स्वयं में परिवर्तन अनिवार्य है। इस बात को तो आज हम भली भांति जान चुके हैं, क्योंकि कोरोना के इतने लंबे समय से हम गुज़रे हैं और जैसा समय रहा, जैसी परिस्थितियां रही और जैसी आवश्यकता हमें महसूस हुई, उसके अकॉर्डिंग हम कई सारे ऐप्स हमारी आवश्यकता, कहते हैं आवश्यकता आविष्कार की जननी है, तो बहुत सारे ऐप्स हमारे सामने आए जिनका हमने यूज़ भी किया। बहुत सारे आज भी गवर्नमेंट स्कूल्स में अवसर ऐप्स और समीक्षा ऐप और और भी ना जाने कितने ऐप्स, चाहे उसमें teachers की ट्रेनिंग के लिए हों, चाहे बच्चों को पढ़ाने के लिए ऑनलाइन उनके एग्ज़ाम्स लेने के लिए। तो ये सब यही बताता है कि जैसे जैसे परिस्थितियाँ या समय के अनुसार हम स्वयं में परिवर्तन करते जाते हैं। मैं ये सोचती हूँ कि क्या हम एक जैसा खाना तीनों टाइम खा सकते हैं? क्या हम एक जैसे कपड़े हर वक्त पहन सकते हैं? बच्चे भी तो फील करते होंगे, क्योंकि अब वो एक ही क्लास में एक ही जगह पर कितने सारे सब्जेक्ट्स एक साथ पढ़ रहे हैं, और अगर हम एक ही तरीका अपनाए रखेंगे, उसमें वेरिएशंस नहीं लाएंगे, तो उन पर कितना बर्डन फील होता होगा। और वो तो कह भी नहीं सकते, क्योंकि उन्हें तो लगता है कि उन्हें पढ़ना है, क्योंकि पेरेंट्स का प्रेशर है, कलीग्स का और उनके जो फ्रेंड्स हैं उनका प्रेशर है कि ये तो वीक है, या teachers का प्रेशर है। तो वो तो ये भी नहीं, मतलब फील भी नहीं कर पाते होंगे कि वो बोर किस लिए हो रहे हैं। पर ये हमें समझना है, ये हमारी ज़िम्मेवारी है कि वो उस बोरियत को महसूस ना करें। तो उसके लिए हमें क्या करना है, ये हमें ही समझना है। जो ये एक्टर्स हैं, ये अपनी एक्टिंग में कितना ज़्यादा वेरिएशंस लेकर आते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ हमारे लिए, कि अपने लिए अपनी ग्रोथ होती है उनकी और हमारे की ऑडियंस को अच्छा लगे। और बहुत सारे स्टार्स इसीलिए हमारे फेवरेट भी बन जाते हैं। इसी तरह teachers भी तो फेवरेट बनती हैं, वो वही teachers फेवरेट बनती हैं जिनका पढ़ाया हुआ बच्चों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, जो जिसमें नयापन लगता है। जैसे हम कोई ऐसा टॉपिक पढ़ा रहे हैं जिसमें हम वॉइस वेरिएशन कर सकते हैं, पोइट्री ऐड कर सकते हैं, म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं, कोई स्टोरी फॉर्म में उसको हमने टॉपिक को पढ़ा दिया, या हम कोई एक्ट कर सकते हैं स्टूडेंट्स के साथ। तो ये बहुत सारी वेरिएशंस हैं, हम किसी भी फॉर्म में, ये हमारे आइडियाज़ हैं कि हमने कैसे यूज़ करना है। आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, तो ये पूरा ही एक पैनल, एक पूरा चक्र है जिसे हम teachers से जो सबसे पहले कनेक्टेड है। एज अ स्मार्ट टीचर हमारा एक रोल ये भी है कि हमें पॉजिटिव रहना है, अपने कलीग्स को, अपने प्रोफेशन को, जिस प्रोफेशन में हम हैं, हमारे स्टूडेंट्स को जिन्हें हम पढ़ाते हैं और जिस एनवायरनमेंट में हम पढ़ा रहे हैं, जो एनवायरनमेंट हमें स्कूल में मिला हुआ है, उसमें हमें पॉजिटिव रहना है।
मेरे प्यारे साथियों, अंत में मैं यही कहूँगी कि हमें Smart Teaching के माध्यम से स्मार्ट टीचर बनकर जोत से जोत जलानी है। सभी को इकट्ठा मिलकर सहयोग करना है एक दूसरे का। और हाथ में अपने विचारों को यहाँ विराम दूंगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।